अब यहां पर मादूर्गा जी के पूजा करने के बाद अपने हम घर के तरफ चल रहा है और आप लोग वीडियो में बने रहें कुछ अच्छी चीजे देखेंगे तो जरूर आपको दिखाएंगे लाइक कमेंट शेयर जरूर करें अब हम अपने घर की जो पकी शड़क है वहां पर पहुंचने वाले हैं कि दूब बहुत तेज निकला हुआ है तो आप लोग पसीना हमारे चेहरे पर असपस्ट रूप से देख रहे होंगे इन प्यड़ों के नीचे थ्वस आराम करेंगे हम प्यड़ पौधे कितने जरूरी हैं आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हो धूब इतना तेज निकला हुआ है लेकिन मुझे कहीं पर अराम करने का जगह नहीं दिखाई दिया जहां पर हवा भी लगे और छाओं भी हो यह दोनों चीजे किसी प्यड़ पौधे के पास ही मिल सकता है किसी को भी इसलिए प्यड़ पौधों का हमेशा सम्मान करें और सदिक सदिक प्यड़ पोधे लगाने का प्रयास कर रहे हैं अभी हम अपने घर पे पहुंचने वाले हैं और पहुंच करके आपको सारी अपडेट देते हैं दोस्तों पूजा करके माद उर्गा के मंदिर से अपने घर पे पहुंच चुके हैं हमको सपोर्ट करने के लिए आप सभी को धन्यवाद